अब तो याचना नहीं रण होगा, एक ऐसा युद्ध होगा जो हमारे कैरियर में हमें सफलता के मुकाम तक ले जाए। क्योंकि आज गोचर परिवर्तन हो रहा है, ठीक 5 फरवरी सन 2024 से लेकर के 15 मार्च 2024 तक के मंगलदेव परम उच्च के होने वाले हैं। इनका उच्च स्थिति पर आना आपके अपने मेष राशि के जीवन में क्या परिवर्तन लेकर के आएगा, वो कौन से रण होंगे जो हमें लड़ने पड़ेंगे और अब बहुत हो गया, हमारे ग्रह हमें प्रदान नहीं कर रहे हैं या किसी कारण से हमारे जीवन में परेशानी और अशांति का माहौल हमें देखने को मिल रहा है, तो अब संग्राम का समय आ चुका है। कैसे और कैसे इस विधि के द्वारा हम अपने जीवन में लाभान्वित अपने जीवन को करा पाएँ, कैसे हम सफलता के मुकाम को प्राप्त कर पाएँ, आज बात सिर्फ और सिर्फ इसी की होने जा रही है। ध्यान दीजिएगा, आपके अपने जो राशि के अधिपति बनते हैं यही बनते हैं मंगलदेव। और मंगलदेव जैसे ही इनका गोचर परिवर्तन आपके भाग्य भाव से निकल करके दसम भाव पर आता है, अर्थात कर्म क्षेत्र पर मंगल का साम्राज्य आ जाएगा। जिस 10 नंबर की राशि पर इनका आगमन हो रहा है, ये कोई सामान्य राशि नहीं होगी, ये शनि का घर है और शनि के घर पर मंगल होंगे, अर्थात कर्म के स्थान पर हमारी जागृति होगी। ये समय ऐसा हो सकता है कि अब हमें अपने कर्म क्षेत्र में सफलता मिलने का एक बहुत बड़ा एक एहसास हमारे मंगल देव के द्वारा हमें प्रदान किया जाएगा। उच्च कहाँ हो रहे हैं? आपके करियर भाव पर हो रहे हैं। काम धंधे को लेकर के कितनी भी विडंबना बनी हुई हो या कितनी भी परेशानी बनी हुई हो, मंगल देवता हमारे साहस के प्रतीक माने गए हैं। अर्थात इस समय पर हमारे साहस, हमारे परिश्रम का प्रतिफल हमारे कर्मों के द्वारा हमें प्राप्त हो पाएगा। ध्यान दीजिएगा, 10 नंबर पर मंगल जब उच्च के होते हैं, यहाँ पर सिर्फ आपके कैरियर को ही प्रबल नहीं बनाते, बल्कि इनकी चतुर्थ दृष्टि पड़ रही है आपके अपने राशि पर ही पड़ रही है, मेष राशि पर। प्रभाव इसका ये होगा कि यदि किसी कारण से स्वास्थ्य जनित कोई परेशानी है, यदि मेरे अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है या फिर किसी भी प्रकार से मुझ में कोई कमी है, उस कमी को पूरा करने के लिए मंगल यहाँ पर प्रोटेक्ट करेंगे आपके अपने राशि को, और ऊपर से आपके अपने राशि के ही अधिपति बनते हैं मंगल। इसलिए इस समय पर आपके साहस, आपके परिश्रम का प्रतिफल आपको 100% देखने को मिलेगा। ये मंगल का सबसे बड़ा एडवांटेज आपके जीवन में इस समय पर आपके साथ घटित हो सकता है। ध्यान दीजिएगा, मंगल जब आपके लगन को देखेंगे तो ठीक इसके बाद मंगल की जो अगली दृष्टि पड़ेगी वो ठीक आपके चतुर्थ भाव पर पड़ेगी, जो इनकी सातवीं दृष्टि है। सातवीं दृष्टि को मित्रवत दृष्टि मानी गई है, अर्थात चतुर्थ भाव आपके शांति का, आपके सुखों का। यदि किसी कारण से मेरा मन अशांत है, प्रॉब्लम है मेरे जीवन में, मेरे जीवन में परेशानी बनी हुई है, लेकिन मंगल भी भाई साहस के देवता हैं, आपके अपने राशि के अधिपति बनते हैं, इसलिए शांति का एक माहौल आप अपने जीवन पर प्राप्त कर पाएंगे। यदि प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ कोई इवेंट चाहते हैं अपने लाइफ में, या चाहते हैं मेरा घर बने या गाड़ी खरीदूं, तो ये आपके लिए जो समय होगा 5 फरवरी से लेकर के 15 मार्च तक का समय, ये आपके फेवर में रहेंगे। मंगल को क्या कहा गया है? मंगल को कहा गया है भूमि पुत्र कहा गया है, अर्थात भूमि प्रॉपर्टी से जुड़े हुए कई मामले आपके जीवन में सुधर सकते हैं इन 40 दिन में। इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। सबसे बड़ा एक परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा, मंगल की जो दृष्टि पड़ रही है ठीक आपके पंचम भाव पर। पंचम भाव अर्थात आपकी मानसिक क्रिया, पंचम भाव अर्थात आपकी निर्णय की क्षमता, आपके निर्णयों के द्वारा एक बेहतर प्रतिफल आपको निकाल कर देने का सामर्थ्य यहाँ पर मंगल देव रखते हैं। माना जाता है यदि आठवें भाव को देखा जाए तो वो हमारे जीवन में चेंज का होता है, एक परिवर्तन का होता है। तो मंगल देव क्या चाहते हैं? भी परिवर्तन चाहते हैं। किस स्थान पर चाहते हैं? तो पंचम भाव पर। संतान से जुड़े हुए यदि कोई प्रॉब्लम है तो वहां पर आपके परिवर्तन होंगे, या फिर ये समझें कि मुझे वहां पर परिवर्तन करने की आवश्यकता होगी। कुछ भी हो सकता है, चाहे बच्चों के स्वास्थ्य को लेकर के हो, शिक्षा को लेकर के हो, उनके कैरियर को लेकर के हो, आपको परिवर्तन करने की आवश्यकता है। दसम भाव से देख रहे हैं, अपने अंदर अपने कैरियर के ऊपर भी यदि आप संतुष्ट नहीं हैं, आपके इच्छा अनुरूप आपको सैलरी नहीं मिल रही है या आपको पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति नहीं हो रही है, आपको चेंज करने की आवश्यकता है जो आपके मन मस्तिष्क में चल रही है उसके अनुसार। चूंकि पंचम भाव मेरा शेयर मार्केट भी होता है, यदि आपने कहीं पर पैसा इन्वेस्टमेंट किया है, चाहे प्रॉपर्टी पर हो, शेयर मार्केट में हो या गोल्ड में, किसी भी रूप में आपने किया हो, यदि वहां से प्रॉफिट नहीं दिख रहा है तो ये स्थान मंगल की आठवीं दृष्टि आपको बोलेगी भाई उसमें चेंज कीजिए, परिवर्तन कीजिए, तब मैं आपको सफलता, आपको इनकम निकाल करके दूंगा। ये मंगल का वादा है जो आपके दसम भाव पर परम उच्च के हो रहे हैं। अब यही वो स्थान हो गया पंचम भाव ही मेरे प्रेम संबंधों का। मंगल की दृष्टि है तो क्या प्रेम संबंधों को चेंज करें? नहीं, यहाँ पर प्रेम संबंधों को चेंज करने की बात नहीं होगी। अपने प्रेम पर हमें देखना है कि कहाँ पर मुझ में गलती है या कहाँ पर सामने वाले में गलती है, उन गलतियों को पकड़ करके उसके अनुसार मुझे निर्णय लेने की आवश्यकता पड़ती है। ये आपका मंगल है जो इनकी आठवीं दृष्टि आपके पंचम भाव पर पड़ती है। ये स्थान पूर्व जागृत कर्मों का होता है। और ऊपर से देखिए इस भाव के स्वामी भगवान सूर्य हो गए, और सूर्य की स्थिति कहाँ बनी हुई है? आज के डेट पे जब ये गोचर परिवर्तन होगा, सूर्य ऑलरेडी दसम भाव पर ही उपस्थित होंगे, अर्थात सूर्य और मंगल का कॉम्बिनेशन है। और यही नहीं, यहीं पर बुध देवता भी उपस्थित होंगे।
तीन ग्रहों का एक संग साम्राज्य आपके दशम भाव पर देखने को मिलेगा, जो कि आपके कर्म क्षेत्र का है। सूर्य आपको प्रतिष्ठा और सम्मान दिलाएगा। मंगल स्वयं आप हो गए जो दसम भाव पर है, अर्थात ये पूरा गोचर का जो समय होगा आपके करियर में कोई परिवर्तन ला सकता है, पद प्रतिष्ठा की वृद्धि करा सकता है, आपके उच्चाधिकारियों से आपको सपोर्ट दिला सकता है, या फिर जहां कहीं भी आप चाहते हैं कि इस समय पर मुझे क्या वहां पर अप्लाई करना चाहिए, मुझे वहां से सफलता मिल सकता है। हाँ, मंगल आपके लिए आपके जीवन में करियर को परिवर्तन करने के लिए ये बाध्य होते हैं। विचार कीजिए एक बात आप कि मंगल 10 नंबर में ही उच्च के क्यों माने गए हैं? भाई इतने सारे राशियां हैं, कहीं पर भी उच्च के हो सकते थे। इसका मेन कारण हो गया दसम भाव शनि का घर होता है और शनि कर्म के देवता है, अर्थात 10 नंबर की राशि हमारे कर्म को प्रदर्शित करती है। अर्थात इस पूरे के पूरे समय पर आपका सारा का सारा नियंत्रण, सारे के सारे जो जिम्मेदारियां होंगी, जो उपलब्धियां होंगी, वो आपके कर्म क्षेत्र में बढ़ोतरी के अलावा कुछ भी नहीं है। ये मंगल का ट्रांजिट समझिए। जुड़ जाइए उस क्षेत्र से जहां से आपको सफलता मिलना है, जुड़ जाइए उन लोगों से जहां से आपके कार्य बनने हैं। ये सब के सब आपके कार्य बनाने के लिए बाध्य रहेंगे। मंगल का सपोर्ट पूर्णतः आपके संग में है। आपके बर्थ चार्ट में मंगल की स्थिति अच्छी हो अथवा बुरी हो, लेकिन यदि गोचर में वो प्रभावी है ना, इसका मतलब आपके साथ में मंगल खड़े हुए हैं, जो और कुछ नहीं, सबसे बड़ी इनमें बात होती है साहस और प्रतिष्ठा के कारक माने गए हैं। हनुमान जी महाराज को मंगल से जोड़ा जाता है, तो कौन सा ऐसा कार्य है जो हनुमान जी के द्वारा सिद्ध नहीं हो सकता? इसी कारण से मंगल को हनुमान जी से जोड़ा जाता है। और इसी प्रकार से आप समझिए कि आपके जीवन में मंगल दशम पे आए हैं, कौन सा ऐसा कार्य है जो कराना आप चाहते हैं और अभी तक नहीं हुआ है, उस कार्य के लिए हमको जुड़ना पड़ेगा। ये मंगल आपके साहस, आपकी ऊर्जा, आपके करियर, इन सबको बढ़ाने के लिए वचनबद्ध हैं, क्योंकि उच्च स्थिति पर आ रहे हैं और सबसे बड़ी बात, आपके अपने राशि के स्वामी बनते हैं। इस मंगल से और एनर्जी लेने के लिए, इनसे और कृपा लेने के लिए एक बार घूम करके आइए आपके नेटिव प्लेस में, जहां आपका बर्थ प्लेस है। एक बार वहां घूम करके मात्र आने मात्र से ये मंगल आपके जागृत हो जाते हैं, क्योंकि इन्हें भूमि पुत्र कहा गया है। भूमि सुतो बोलते हैं ना भैया, भूमि के पुत्र हैं, इसलिए उस स्थान पर जाना चाहिए जहां मेरा जन्मभूमि हो। ये मंगल आपके जागृत हो जाते हैं और इसी कारण से आप जब वहां से जुड़ते हैं, देख लीजिएगा आपके कर्म में बढ़ोतरी होगी। नहीं जा पाएंगे वहां से किसी प्रकार से, आप फोन से, वार्तालाप से, किसी प्रकार से अपने नेटिव प्लेस में आप जुड़िए, निश्चय ही आपके करियर में यहाँ पर सफलता मिलेगी। दूसरे तौर पर मंगल को सबसे ज़्यादा प्रभावी बनाने का यदि साम्राज्य किसी के पास है, वो एकमात्र है हमारे हनुमान जी महाराज।
हनुमान जी महाराज का के शरण पे जाइए, जो कुछ भी आपसे बन पड़ता है हनुमान जी महाराज पर लाल सिंदूर अर्पण करना इस उच्च के मंगल में आपको सफलता दिला जाएगा। हनुमान जी महाराज को सबसे ज़्यादा जो प्रिय होता है यही सिंदूर होता है। हनुमान को खुश करना आसान होता है, सिंदूर चढ़ाने से सब काम होता है और काम भाव पर ही अर्थात दसम भाव पर ही मंगल है। निश्चय मानिए हनुमान जी महाराज पर मंगलवार के दिन सिंदूर अर्पण कीजिए, आपके कोई कार्य ऐसे नहीं हो सकते जो इस 40 दिनों में आपके जीवन में नहीं बन सकती। कुल मिलाकर के ये जो ट्रांजिट है आपके लिए किसी विशेष वरदान से कम नहीं होगा। बहुत हो गया ये याचना, हमने बहुत याचनाएं कर ली अपने ग्रहों से, अब होगा रण। और रण भी कैसा, कोई मारपीट लड़ाई झगड़ा हम नहीं बोलते, रण होगा अपने आप से। हम में क्या कमी है, हमारे कर्मों को हम कैसे कर सकते हैं, और आश्रय ले लीजिए हनुमान जी महाराज का, जीवन में प्रगति पथ पर आप बहुत जल्दी अग्रसित हो जाएंगे। इन्हीं दिनों में आप इतना जरूर मानिएगा। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।